बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तुलबा व तलबात, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। Class ninth, subject science, topic improvement in food resources. जो हमारा टॉपिक है इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, तो उससे जो आज हमने सब टॉपिक्स सेलेक्ट किया है वो है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। आज हम ये देखेंगे कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या है। डियर स्टूडेंट्स, न्यूट्रिएंट्स दो किस्म के हैं। एक को कहते हैं हम micronutrients, M I C R O micro nutrients, और एक किस्म है macronutrients, M A C R O N U T R I E N T S. Macro का माना होता है लार्ज और माइक्रो का मीन्स स्मॉल। अब मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या है? यानी वो न्यूट्रिएंट्स जिनकी ज़्यादा तादाद में ज़्यादा मकदार ज़रूरी हो, यानी प्लांट के, प्लांट लाइफ के लिए, पौधे के लिए जो न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा ज़रूरी हैं, कौन से ज़्यादा ज़रूरी हैं? डियर स्टूडेंट्स, <clears throat> पौधे के लिए चार जो मेन ज़रूरी <clears throat> एलिमेंट्स जो हैं वो नाइट्रोजन है, वो <clears throat> फास्फोरस है, पोटेशियम है और सल्फर है। यानी पौधे को <clears throat> इन एलिमेंट्स की ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरत होती है। जैसे नाइट्रोजन एलिमेंट है, इसका सिंबल एन है, फास्फोरस का पी है, पोटेशियम का के है और सल्फर का एस है। यानी ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं, ये जो एलिमेंट्स हैं, हम in the form of fertilizer apply करते हैं अपने फील्ड्स में, अपने पौधों को, अपनी फसल को देखते हैं कि ताकि उनको इन न्यूट्रिएंट्स की कमी ना पड़े। जैसे यूरिया देते हैं, फास्फेट देते हैं, पोटाश देते हैं, ठीक है ना। ये डिफरेंट जो <clears throat> टाइप्स ऑफ फर्टिलाइज़र जो हैं, इनके अंदर यही एलिमेंट्स होते हैं ताकि पौधे को किसी चीज़ की डिफिशेंसी ना हो। तो अब हमारे पास जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हमारा <clears throat> macronutrients.
Why are they called macronutrients? Macronutrients है क्या और इनको मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहते क्यों हैं? तो पहले न्यूट्रिएंट्स को डिफाइन कर देते हैं हम। न्यूट्रिएंट्स जो है, plants needs nutrients for developments, growth and wellbeings. यानी पौधों को ज़रूरत पड़ती है किसकी? न्यूट्रिएंट्स की। किसके लिए? डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए और वेलबींग्स के लिए। डियर स्टूडेंट्स, पौधे को न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए और वेलबींग्स के लिए। These are chemicals elements. और न्यूट्रिएंट्स क्या हैं? ये केमिकल एलिमेंट्स हैं obtained by plant from air, water and soil. अब पौधा जो है ये न्यूट्रिएंट्स हासिल कहाँ से करता है? यानी यहाँ तीन मीडियम हैं, तीन तरीके हैं जिनसे पौधा न्यूट्रिएंट्स हासिल करता है। कौन से तीन मीडियम से, कौन से तीन तरीकों से, कि यानी एयर से भी, वाटर से भी और सॉइल से भी। यानी पौधा न्यूट्रिएंट्स सिर्फ मिट्टी ही से हासिल नहीं करता, ये याद रखना है। पौधा न्यूट्रिएंट्स सिर्फ वाटर से नहीं करता है, सिर्फ हवा से ही नहीं करता, यानी तीनों मीडियम से पौधा क्या चीज़ लेता है? न्यूट्रिएंट्स लेता है, एयर से भी, वाटर से भी और सॉइल से भी। जैसे एयर से पौधे को क्या मिलता है? जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, जो गैस है, कंपाउंड की शक्ल में है हवा में, तो पौधा उसको ले लेता है। यानी अब पौधे को कार्बन और ऑक्सीजन जहाँ कहाँ से मिल गए? एयर से मिल गए। वाटर से पौधा हाइड्रोजन ले लेता है और <clears throat> सॉइल से पौधा ये जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जैसा कि नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटाशियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, सल्फर है, ये मैक्रो न्यूट्रिएंट्स पौधा सॉइल से लेता है। तो डियर स्टूडेंट्स, अब मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की हम डेफिनेशन देखेंगे कि four nutrients are required in large quantity, hence nutrients are required in large quantity, thus called macronutrients. यानी जो चार न्यूट्रिएंट्स हैं इनकी पौधे को ज़्यादा ज़रूरत होती है, ज़्यादा तादाद में, और इन्हीं को हम मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहते हैं। These four macronutrients are number one nitrogen, phosphorus, potassium, sulphur, calcium, magnesium वगैरह वगैरह। लेकिन पहले चार जो ज़्यादा ज़रूरी हैं वो है nitrogen, phosphorus, potassium and sulphur.
Dear students, here is how plants get nutrients. इसी के साथ क्वेश्चन है कि पौधा ये न्यूट्रिएंट्स जो है कैसे हासिल करता है। Source of plants nutrients are air, water and soil. पौधे के जो सोर्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स हैं वो क्या है? Air, water and soil. Air से पौधा कार्बन और ऑक्सीजन लेता है, वाटर से पौधा हाइड्रोजन्स लेता है और सॉइल से पौधा जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स लेता है उनमें nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur. और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो पौधा सॉइल से लेता है, micro, the word is micro means small, वो न्यूट्रिएंट्स जिनकी कम ज़रूरत होती है उनमें आयरन है, मैग्नीज है, boron, zinc, copper, molybdenum, chlorines वगैरह। तो ये जो है ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। एक Macronutrients और दूसरा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, यानी Macronutrients वो न्यूट्रिएंट्स जिनकी ज़्यादा मिक़दार लार्ज क्वांटिटीज ज़रूरत हो, और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पौधे को जिन एलिमेंट्स की, जिन न्यूट्रिएंट्स की कम ज़रूरत होती है वो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।